जय हिंद साथियों। भाई आप लोग जानते हो कि जो अपना छप्पन सतावन का एग्ज़ाम हुआ था तो कोर्ट में केस उसका चला हुआ है और उसकी जो सुनवाई थी वो अप्रैल के महीने में होने वाली थी। तो आज उसकी हियरिंग लगा दी गई है, यानी कि आज उसकी सुनवाई होने वाली है। ठीक है, आपका केस नंबर भी यहाँ पे लिखा हुआ है। ठीक है, देखो चौदह फेब और यहाँ पे अर्जेंट 128, उसके बाद यहाँ पे देखो जो आपके वकील है यहाँ पे, और ये जो केस था जिसका, ठीक है, वो सब कुछ यहाँ पे डिफाइन है, तो आप लोग देख सकते हो। तो आज छप्पन एंड सतावन जो कोर्ट केस हो रखा है इन पे, ठीक है, आज उसकी सुनवाई है। कोशिश होगी कि भाई सभी बच्चों के हित में फैसला आए, फायदा ही होगा, क्योंकि यदि यहाँ से सॉल्यूशन हो सकता है तो GROUP D के बच्चों के लिए एक बहुत बड़ा बेनिफिट हो सकता है कि उनकी कट ऑफ बिल्कुल कम आ जाएगी। और बहुत से वो कैंडिडेट जिन्होंने डी का एग्जाम दिया हुआ है और जिनके छप्पन सतावन में अच्छे मार्क्स हैं तो वो आउट हो जाएंगे। बस हम तो यही दुआ है कि कोशिश यही हो HSSC की साइड में से कि जितने भी सबूत है वो मैक्सिमम वो दे दें और इसको आज ही खत्म किया जाए। सेकंड थिंग इसका ये भी हो सकता है कि यदि सुनवाई पहले हुई है तो इसका मतलब ये भी है बाय the way एक परसेंट या दस परसेंट हम लोग मान के चलें कि आज सॉल्यूशन नहीं होगा, हुआ, मान लेते कि आज सॉल्यूशन नहीं हुआ, तो इसका मतलब ये भी है कि आने वाले दस दिन में, पांच दिन में, छह दिन में, सात दिन में इसकी सुनवाई हमें देखने को मिल सकती है। यानी कि जो अप्रैल के महीने में होने वाली थी वो इसी महीने में खत्म हो जाएगी और जैसे ही खत्म होगी तो आप लोग जानते हो कि भाई इसकी ज्वाइनिंग हो जाएगी, फिर डी के बच्चों को मौका मिल जाएगा। तो डी के बच्चों के लिए काफी अच्छी न्यूज है और ऐसे ही आप लोग पढ़ते जाइए और आपको अब अच्छी अच्छी अपडेट सभी आपको मिलने लग गई हैं। एग्जाम भी होने स्टार्ट हो चुके हैं, पुलिस का नोटिफिकेशन आ चुका है, अगला सीईटी बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगा। तो सभी बच्चे मेहनत कीजिए, अच्छे से जी जान लगा दीजिएगा, क्योंकि अब लोकसभा इलेक्शन है, इसके बाद कुछ टाइम बाद आपका विधानसभा इलेक्शन होगा। विधानसभा इलेक्शन में अगले सीईटी में काफी अच्छी संख्या में वैकेंसियां मिलने वाली हैं। ठीक है, और बहुत से बच्चे मेहनत करो, अच्छे से पढ़ो, ऑल the best, जी जान लगा दीजिएगा। ठीक है, और नेगेटिव जो पीपल है उनसे बच के रहो, उनसे बचिए, वो नेगेटिव ही चीजें फैलाएंगे। दुख इस चीज का नहीं होता है कि वैकेंसी नहीं आई, दुख इस चीज का होता है जब वैकेंसी आने के बाद और उस लिस्ट में हम लोगों का नाम नहीं आता है, वो सबसे बड़ा दुख होता है। तो इसलिए नेगेटिव पीपल से बचो, वैकेंसी कभी भी अपडेट हो सकते हैं अगले भी। ठीक है, तो अच्छे से पढ़ो, मन लगा के, जिस भी टीचर का आपको समझ में आता है, जिनको भी आपने अच्छे से फॉलो किया हुआ है, उनकी हमेशा क्लास लगाओ और अच्छे से उनको फॉलो कीजिए, अच्छे से पढ़िए। हम लोगों से जुड़ना चाहते हो तो ECA ACADEMY का चैनल है, इसको subscribe पक्का कीजिएगा। और यूट्यूब पे भी क्लास होती है, ECA ACADEMY application है, वहां पे भी बैचेज आपके चले हुए हैं यदि हमसे पढ़ना चाहते हो। Thank you so much, bye bye. और आज के लिए गुड लक, अच्छा हो, बच्चे को हित में फैसला है, यही हम लोग सोचते हैं। Thank you so much.